पिने लीजाब लुब जानल कुछ परकील यह बनाते हैं है इसके बनाना इस्टार करते है जरा मिखांगे में पतेख पतीले में ढाल देंगे हैंब हमें अब कê अब इसमें हम डालेंगे एक काटोरी किलम से सुगर कर देंगे इसको चीनी घूलने तक पकाएंगे और इसमें ज्यादा हमें गाढ़ा चासरी नहीं बनाना होता है अब हमने ले गया रेडी मिक्स जो मार्केट में असानिस से मिल जाता है इसमें हम ले लेंगे एक बाउल में अधा मैं यानल कर लेते हैं हमने हमाधा ले लिया है मैं भाउल को हम आधा अब इसको घर बूर घ्री अल्मडा उसमान जाक मेंगे आफना हुए थनदा दूड है बॉइल लके अधा कीरा हुए और शबस हाँ थोड़ा दू डाल लेंगे और इसको उच्छे से बिलाते जाएंगे इसमें इतना याद रखना है एक इप्धा दूद नहीं डालना है धुर थोड़ा फुर ऐसमें अड़ करना है कि इसमें दूद या पानी बहुत का मात्रह में ही लगता है कि देखिए थोड़ा सी दूद में हमारा ये रेली मिक्स तयार हो गया कि इसको अच्छे से हम चिकना कर लिए हमने यह हमारा एक चौथ हाई कप लगा है हमारा दूद इधर हम चासमी देख लेते हैं इसमें डाल देंगे थोड़ी इलाची पाउडर देखें हमारा चासमी तयार हो गई है इसको हम थोड़ा साह से चोगे देख लेंगे आच से मारे चिप चिपी सी होने लगे हमारी चासमी तयार होगी इसको हम साइड में रख लेते हैं चलते हैं तो यह हमारा डो भी सेट हो गया है तो इसके हम चोटे-चोटे गोले बिना लेते हैं तो यह हम से मसलते हों उसमें बॉल्स बना लेंगे पिल्गुल चीकना होना चाहिए अगर उपासे जड़ा भी क्रेट्स रहे तो वह खतने लगता है इसके तरह हमें सारे बॉल्स बना लिए चलिए इसको अब तर लेते हैं तिधा हमें रख दिया कड़ाही इसमें हमें गहरी तिल कड़ाही चाहिए अब तेल वारा गरम होगा है बहुत नम्हें हलका तेल गरम होना चाहिए इसमें इसको डाल देंगे अब हमारे चैनल को बन्या है तो हमारे चैनल को लिए सब्सक्राइब लाइक आप लोग पुरा दूर्यों देखिएगा इसको हम इसको हम चलाते रहे हैं इसको धिरे धिरे कर्ची से तूहां इसको बिल्कुल चोना नहीं है असे बाइब फार काची से इसको इसे हिला के कि ने स्पूद तेना है कि इन देखने लगी अगर इसको हम कच्छा शाया है तो जाएगा इसलिए ज़्रइश दो यू दो यू आये में इसको चासली में इसी तरह से दूसरा भी हम बच्चे को तर लेंगे इसी तरह हमने सब को तर लिया है देखिए हमारे कुल जाम बनके हो गए तैयार थैंक यू